हेलो अर्यों स्वागत है आप सभी का एक और फैंटेसी प्रिव्यू में मुकाबला है यहां पे इंडिया बनाम अफगानिस्तान एक और बड़ा गेम जो खेल जाएगा है दारुण जेटली स्टेडियम में डेली बहुत सारे रंज देखे थे हमने आप इन लास्ट गेम और लास्ट कुछ गेम हमारे लिए भी अच्छे गाएं सो फिंगर्स क्रॉस्ट लेट्स कीप इट गॉइं इंशॉर आप लाइक कमेंट जरूर करिया और पॉजिटिविटी बनाए रखिये विन प्रिडिक्शन ऑविसली इस गेम के लिए इंडिया की तरफ एक बहुत अच्छा गेम ही होना चाहिए अलसो याद रखिए कि फैंटेसी क्रिक प्रो पर हमारे साथ जरूर जुड़ेगा जो भी फाइनल टीम अपडेट्स सब कुछ आपको वहीं पर मिलेगी और आप एक और चीज़ के लिए बहुत ज्यादा लुक फ़वर्ड कर रहे हैं वो है यह कल लेट सी अगर नवीन उसके साथ साथ अब बात करेंगे पिच्छ रिपोर्ट की अब यह पिच्छ रिपोर्ट बहुत क्रूशल हमने जो पहला गेम देखा यहां पर बहुत सारे रंस बने जो टीम चेस की श्रिलंका श्रिलंका ने भी 300 प्लस क्रोस कर दिया साथ आफ्रिका का तो आपको पता है 400 प्लस मारा टॉप थ्री बैटर्स आके 100 मार दिया एकसेप बवुमा एक टॉप पोर में से थ्री ने 100 मारे वहां पर तो शॉट ग्राउंड डायमेंशन अगर पिच्छ सेम रहेगी तो हम एक्सपेक कर सकते हैं वही दुआदार बैटिंग पर पिच्छ रिपोर्ट बहुत थी उतनी ही स्विंग यहां पर दिल्ली में थी हैं हमने देखा था स्टार्टिंग के ओवर्ज में जो बहुमा का डिस्मेसल हुआ था साथ साथ में कुछ प्लेजन मिस्स भी थी एन यह कैसे एफेक्क करेगा गेम को किशान जैसे बैटर है सामने रूहित कभी कबार प्रॉप करना मुश्किल होगा बट ग्रैंड लीग में सेनारियो आप बिल्कुल ट्राइ कर सकता है स्विंग यहां पर अच्छी कासी है एक फर्स कुछ ओवर्ज में एक जो टीम न्यूज है हमारे पास ओविसली नॉट गुद न्यूज ने ट्रैवल नें किया डेली फॉ वह बिट्विन शार्दुल ठाकुल अश्विन ठाकुल पहले खेल चुके हैं डेली के लिए याद रखिए कि इनका इंपक्ट बेटर हो सकता है यहां पर कुछ खास पिन नहीं होने वाली तो मेबी अश्विन का उतना खास इंपक्ट ना हो ऐसा बैटिंग वाल्यू भी उ लगेगा ऐसी पिच पे वह एक बहुत बड़ा सवाल है जिसका जवाब अफगानिस्तान की टीम ही दे सकती है तो प्रिटी मॉच ऑल इनॉल सिमरे लाइन अप से यहां पर हम एक्सपेक्ट करेंगे है रिमेंबर तो साइन अप और माइमास 11 एक्सचेंज पर इंटो दोनों है बोलर्स के लिए और सामने जो ओपोजिशन है उतनी हाई क्वालिटी की नहीं है तो अगर वो जो एक दो वर इनिशिल स्विंग के खेल निकालते हैं तो बहुत अच्छी पारी कहल सकते हैं प्रॉबली मेरी बेस टीम में रहेंगे यह शुब मन गिल ओविसली नॉट अच्छा खेल सकते हैं इस टीम के सामने अगर वो आपको बोल दें कि बहुत ज्यादा मुव्मेंट होगी अप टॉप आज कोई रॉप पेस नहीं है सामने कि इन्हें कोई यौकर फास यौकर ढाल के आउट कर दे विराट कोली अगर मैं ऐसा ही कहलूँगा आपको कि अगर आप 20 जील टीम बना रहे हैं अगर आपको इन पर रिस लेना है तो आप फिर भी एक ही टीम में रिस ले सकते हैं इतने अच्छे फ्लो में चल रहे हैं ओविसली इनके लिए सिर्फ एक ही बड़ी थ्रेट है वो य हां पे यह सेनेरी आप बिल्कुल कर सकते हो कि अब कुछ टॉब पॉइं माश्ट लैवें लीडबोर्ड यहां पर कुछ टॉप टॉप प्राइस पर थारें तो आपको क्या करना है ऐसा नहीं कि ज्यादा इंवेस्ट करना है आपको खाली GL teams बनानी है और आपकी जो best points की team होगी हर game की वो होगी count towards the leaderboard की तो ensure आप सब इसमें बिल्गुल participate करेगा और यह investment leaderboard जो high investors है उनके लिए हर रोज एक iPhone आप जीत सकते हो my master 11 app पे and यह जो best investor है दिन का उन्हें वो iPhone मिल जाएगा तो ensure कि आप इन offers पे पाट ले अब बात करें श् ground को अच्छे से जानते हैं and जैसे मैंने कहा है कि इनकी जो aerial खेलना पसंद है ऐसे ground पे उस चीज़ को suit करना चाहिए तो I think Shreya Sayyar एक अच्छी choice बन के आ सकते हैं KL Rahul भी obviously बहुत अच्छे form में चल रहे हैं अब KL Rahul को आप कि सिनारियो में risk ले सकते हो सिर्व इस सिनारियो म जब ही आपको लगता है कि उनकी बैटिंग नहीं आएगी क्यूंकि अगर बैटिंग आ रही है तो जिस टाइप के form में बिल्कुल भी chance लेके point नहीं बनता आपका I think इस game में इनका role थोड़ा बढ़ सकता है in comparison to the last game as last game में slow track थी तो ज्यादा bowling की जरुवत नहीं पड़ी थी बट यहाँ पे इनकी bowling ज्यादा काम आ सकती है तो maybe मेरे लिए captaincy, vice captaincy choice भी बन के आ सकते हैं as पहली batting में batting के chance अच्छे खासे बन जाते हैं and bowling से इनका काम थोड़ा ज्यादा हो सकता है इस game में Ravindra Jadeja, I don't know कि इस track से इन्हें कुछ खास मिलेगा या नी even bounce वाला track है, यह सारी assumptions में यही basis पे कर रहा हूँ कि pitch will be the same as the first game तो वो हिसाब से first bowling में maybe इन पर chance लिया जा सकता है as फिर chase में इनको कितनी bowling मिलेगी उसकी भी कोई certainty नहीं है but all in all base team में risk लेके इन पर भी point नहीं है Ashwin I think खेलना unlikely as मुकाबले में and सामने इतने सारे left handers भी नहीं so I don't know कि इनका कितना impact बनेगा इस game में शार्दुल ठाक हो अगर खेलते हैं पहले bowling में definitely pick करूँगा second bowling में mostly इने pick करूँगा मैं as मुझे लग रहा है कि Pacers का quota यहां पर ज्यादा होगा in this game and शार्दुल वो role अच्छे से निवा सकते हैं with bat and with ball फिर बात करें कुलदीप की अब कुलदीप जैसे मैंने कहा last game में भी aggressive bowler है तो कुछ फरक नहीं पड़ता यह 85-90 runs भी खा लें हमें इस बात का फरक नहीं पड़ता हमें क्या चाहिए 2-3 wicket and मुझे लगता है कि चाहिए first bowling करें या second specially second bowling में यह wicket बिलकुल लेंगे second bowling में मैं कहूँगा इन्हें आप कुछ teams में GLCVC बिलकुल try कर सकते हो मौमत सिराज I think इस venue पे भी अच्छे pick बन सकते हैं यह I think last game में ज्यादा help नहीं थी फिर भी काफी अपने आपको hold करके अच्छी bowling की with that line and length and यहाँ पे भी एक effective pick बन के आ सकते हैं बट ऐसा नहीं कि बोलस के लिए कुछ खास help है तो basically team में आप try करोगे इन्हें बट I don't think कि captaincy wise captaincy से उतने attractive option यह लग रहे हैं फिर बात करें जस्प्रीत गुमरा की obviously एक बहुत effective option है एक बात याद रखी कि क्योंकि opposition सामने ऐसी है कि जल्दी विकेट जा सकते हैं पेसर का वो हिसाब से थोड़ा रोल बन सकता है so all in all I think यह ऐसा गेम होगा जहां आपको 8-9 इंडियन प्लेयर्स रख नहीं पड़ेंगे तो most of the players become important अब चलते हैं इंट्रेस्टिंग पार्ट की तरफ कि अफगानिस्तान से कौन से होंगे आपकी वो golden picks सो अफगानिस्तान side of things and we start with रह्मानुला गुर्बाज यह conditions उन्हें enjoy करने चाहिए बट एक जो उनकी main problem होगी वोगी इंडियन पेस को face करना अगर कहा जाता है कि कोई grass नहीं है तो last game में movement इसलिए मिली है थोड़ी बहुत grass थी अगर grass नहीं है तो फिर इन्हें लेके मतलब बनता है बड़ अगर grass है I think with the early moment इन्हें एंड जदरान को कुछ तकलीफें हो सकती है जदरान के favor में एक बात जो जाती वो यह है थोड़ा ज्यादा stably खेलते हैं इतना risk नहीं लेते हैं जितना गुर्बाज लेते हैं वाइल गुर्बाज की favor में यह बात जाती है कि बहुत keeping points आपको दे सकते हैं बड़ वो भी इस बात पर depend करता है कि अगर आपको लग रहा है कि इतने सारे wickets जाइं यूज गेम में या नहीं फिर चलते है रहमाचा की तरफ एक ठीक टाक पिक है जील के कुछ टीम में आप इन्हें ट्राइ कर सकते हो जिस ग्राउंड पर अच्छी बाटिंग कंडिशन सी वाम अप गीम में वहां पर उन्होंने अच्छा किया था तो वो हिसाब से यहां पर भी एक अच्छा काम आपको करके दे सक सकते हैं जील में बिल्कुल ट्राइ करेगा शहीदी का फॉर्म कुछ खास नहीं रहा है और लास्ट गेम भी उन पर भरोसा दिखाया था बट कुछ भी फ्लो में नहीं लगे ज्यादस ज्यादा मैं अगर बीस टीम बना रहा हूं तो धो थीन टीम से ज्यादा मैं इन्हें नहीं लोंगा मौमद नभी यह एक बहुत ही क्रूशल रोल प्ले कर सकते हैं क्यूंकि जिस टाइप की बैटिंग करते हैं इन्हें बिग हिटिंग करना बहुत पसंद है जो इस ग्राउंड को सूट करना चाहिए और हमें पता है कि इंडियन बैटर्स कभी कबार मिडलोवर में ओस्पिन को विकेट्स देके जाते हैं तो वो हिसाब से एंडियन का इस्पीरिंस भी अच्छा खासा है आई पील भी खेल चुके हैं तो काफी चीज़ें इनके फेवर में यहां पर चल दिये बिलकुल मैंने ट्राइ करूंगा अगर जील भी खेल रहा हूं तो जील में प्लस ऐसे टाइम पर आते हैं जहां कोई मुव्मेंट नहीं होती है और बॉल ना बॉल कुछ ज्यादा हरकत कर रही होती है इनके लिए यह एक पोटेंशल चांस बन सकता है बिलकुल मैंने जील में ट्राइ करूंगा अजमतुला उमर्जाई वापस इनका एंट्री पॉइ कि इनके लिए सिर्फ एक जो सिनारियो मैं सोच पा रहा हूं जो फेवरेबल होगा वो तब होगा कि फर्स बोलिंग में अगर बाकी दोनों पेसर का दिन बहुत खराब गया तो यह आके ज्यादा ओवर्स कर पाएंगे राशित खान, आप इनके ज्यादा से ज्यादा टीम में रखोगे आपकी इस्पेशली जीयल रोटेशन में बेस टीम में भी सिर्फ एक चीज जो इनके फेवर में नहीं जाएगी कि वाइल यह बहुत सारे वेरियेशन यूज करते हैं यहां पे इनकी ज्यादा तर बॉल्स जाके बिलकुल पाटिस्पेट कर सकते हो, हमारे रेफर कोड वहां पे भी है, FCP, so ensure that you make best use of all the benefits to you क्योंकि एक no GST and no TDS app है, so ensure that you make best use of the benefits from the apps in the description, मुझी पुर रह्मान, बहुत ही interesting player, क्योंकि हमें पता है कि Indian players जब स्टार्ट करते हैं बैटिंग, तब उनके spin को आउट होने की likelihood ज्यादा है, जैसे वो game के अंदर और बढ़ते हैं, वैसे वो spin को ज्यादा flow में अच्छी तरीके से केलते हैं, ये कब डालते हैं, ये डालते हैं, पावर प्ले में आके 4-5 over, तो इनको मैं GL में जब try करूँगा, तो सीधा as CVC try करूँगा, इन सम टीम जहां पे मैं Indian top order को छोट रहा हूँ, कुछ टीम में as regular player, क्यूंकि इनके wickets लेने के chance तब अच्छे बन जाते हैं, especially under the sun, अगर हमें लग रहा है कि थोड़ी बढ़ turn, इन्हें मिल सकती है, तो I think ये एक ठीक टाक्पिक हैं, बट problem क्या है कि Indian batters ये भी कर सकते हैं, कि इन्हें defensively खेलके निका आते हुए, बट जैसा tournament गया है and कई भी spin आया, you can never say, but obviously based on जो data हमारे पास है, जो हमने अब तक देखा है, ये मेरा experience है as player के साथ, तो मैं भी based team में जगे नहीं डून पाए, बट GL में जो team में में top orders पर risk ले रहा हूँ, वहाँ पर ये जगे बिलकुल डून रहा हूँ, वापस इनकी जो death bowling है, उनके लिए वो known नहीं है, तो base team में जगे इनने भी नहीं मिल पाएगी, नवी नुलाग बहुत ही interesting pick, I think इनकी जो change ups है death में बिलकुल काम आ सकते हैं, हमने देखा है with two three teams in the last few days, कि क्या हो रहा है, अगर इनकी top order में भी strong start आ रही है, तो middle order को settle होने क time नहीं मुल रहे हैं, कि वो आ रहे हैं 40-42 overs के बाद, और फिर death में जल्दी जल्दी wickets जा रहा है, तो अगर इंडिया पहले batting करती है, तो death में इनका काम बन सकता है, फिर में भी ये मेरी base team में भी जगे ढून ले, तो नवीन उलाग, bowling first, I think एक काफी interesting pick आपके लिए बन स हश्मतुला शहिदी वसिस कुल्दीप, 24 balls, strike rate काफी खराब है, एक बार आउट हो चुके हैं, और मोहमद नभी वसिस विराट कोली, जो मैं कहरा था, middle overs में विकेट जा सकता है, 11 of 19, strike rate ठीक टाक हैं, एक बार यहां पर आउट हो हैं, so will be interesting to see, कि क्या मोहमद नभी को हैं, थ्री टीम्स के साथ, आप फ्री में जॉइन कर सकते हैं, तो अभी के अभी जॉइन कर लो, my mask 11 app, हमारा refer code fcp, link है इस video के description में, हमें support करें, अभी के अभी जॉइन करें, कि अगर आप win करेंगे, तो price तो आपका ही है, तो बनाते हमारी आज की team keeping section से, KL, Rahul, एकदम straight forward pick हम वैसे ही format से team मनाएंगे, पहली हमारी जो सारी straight forward picks हैं, उने लेंगे, और फिर fill in the blanks खेलेंगे, तो बैटिंग सेक्शन से, विराट कोली, रोहिच छर्मा, ये भी काफी straight forward picks है मेरे लिए, औल राउंडर से, रविंदर जडेजा और हारतिक पांड गया, रविंदर जडे प्यादव, तो I think 10 slots ऐसी भर गी हमारे आज के जो straight forward picks थी हमारी player one pages से, तो अब आपकी last pick जो होगी, वो किस basis पे होगी, वो हम discuss कर लेता है, इंडिया पहले बाटिंग करती है, अगर बहुत ही smooth conditions लग रही है, तो हम जा सकते हैं, इशान किशान के साथ, और ये है provided वो जो grass ह on the pitch, वो नहीं होगी, अगर हमें लग रहा है कि जल्दी विकेट जाए, हम शोर नहीं कि middle order में से corn runs करके जाएगा, तो फिर हम जा सकते हैं, नवी नुलग के साथ, जो extremely risky है, मैं नहीं कह रहा हूँ कि risky pick नहीं है, तो नवी नुलग थोड़े risky pick हैं, बढ़ उनके साथ भी ज जा सकते हैं, उसके अलाब अगर इंडिया पहले bowling करें, तो यहां पर आप जा सकते हो, शारदुल ठाकूर के साथ, और आप नभी को अटा कि वहां पर किश्यान को ले सकते हो, तो यह जो last slot होगा, थोड़ा सा questionable होगा, बढ़ आपको मैं telegram के पर बता दूँगा, तो ensure कि आ अब मेरा जो inclination है, क्योंकि मैं ज्यादा तर all-rounders and bowlers को favor करता हूँ, मुझे लगता है, हार्दिक पांडिया का bat and ball दोनों के साथ रोल यहां पर अच्छा हो सकता है, अगर इंडिया को strong start भी मिली, तो भी with the bat यह promote हो सकते हैं, तो हार्दिक पांडिया for me as captain and vice captain King Kohli, obviously very safe for you to even make Kohli as captain, बट मुझे लगता है कि हमेशा मैं three dimensional player को as captain prefer करता हूँ and अभी now that मैं आपके साथ हूँ, तो पहले team के साथ मैं अपनी free contest अभी join कर लेता हूँ, तो यह हुई free contest join and अब चलते हैं GL options की तरफ, GL options की बात कर ली जाएं, नजेबुला जदरान, जैसे मैंने का एक gut feel based pick है मेरे लिए इस मुकाबले में अच्छा कर सकते हैं and with Ravindra Jadeja I think वो short boundary को बिल्कुल target करेंगे, श्रेय सेयार, इशान, किशान, obvious reasons जिस टैप की batting pitch है, नवीन, while bowling first, already आपको बता चुका हूँ, क्यो, high select drop press bomb, bowling first, Ravindra Jadeja I think बिल्कुल यहाँ पे high select drop press bomb, बन के आएंगे and grand league, captaincy, vice captaincy options, Kuldeep and KL Rahul, while bowling second, batting first, batting second, bowling first, Bumra and Siraj and in both situations, Virat, Hartik and Rohit and maybe आप ऐसा भी कह सकते हैं, कि Bumra भी in both situations देग अच्छी choice, पन के आ सकते हैं, तो यह हूँ मेरे आज के grand league options, अब चलते हैं, आज के exchange train to picks की तरह, so we start with team Afghanistan, I think 30, Najibullah, Zadran, आपको decent value देखे जा सकते हैं, batting first इने try कर सकते हो, Fuzalak, Faruqi, while bowling first at 36, same for Naveen Alok, while bowling first at 34, I think यह दोनों अच्छी picks यहाँ पर बन सकते हैं, फिर चलते हैं, बाकी की picks की तरफ, यहाँ पर राशित खान, maybe while bowling first, यह थोड़े से 50-50 pick हैं, maybe कुछ खास help इने, ना मिले from the pitch, तो यह हुई Afghanistan की बात, बात करें, India की, I think Hardik Pandya at 48, जैसे मैंने का, मैं expect कर रहा हूं कि इनकी bowling value इस game में improve होगी, तो Hardik Pandya, उसके अलावा, not too many picks, as maybe Kuldeep, जब second bowling करते हैं, थोड़े tempting बन जाते हैं, else मुझा लग रहा है, थोड़े overpriced Indian picks, तो हम जाएंगे और लेंगे उन पले उसको खाली, जब हमें value दिखरी हैं, not just for the sake of it, remember to sign up on the exchange for into app, link in the description of the video and like always, like, comment and share and join us at the rate fantasy, click through on telegram, जल्दी मिलेंगे एक और प्रिवी के ले, thank you so much for all your love and support and thank you so much for tuning in.